तो एलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब इंटरडबल सो फिर से आपका स्वागत है तो आज की इस फीडियो में हम आपके लिए फिर से काफी अच्छे स्टॉक्स को लेके हैं और मैंने कोटक महिंद्रा बैंक के वर में आपको बताया था आसा कर तो आप सभी ने इंट्री होग लाता रहूंगा अगर आपको लगते कि में चैनल मिल सकती है जरू में चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आगन को दबाईए तो आज के लिए जो पहला स्टॉक हम देखने वाले हैं वह है टाटा पावर वापस से एक कैंडल फॉर्म हुआ कैंडल नीचे से जिसका विक फॉर्म वॉल्म काफी जादा है आज का मार्केट बहुत ज्यादा आज वोलटाइल था तो काफी में चांस हमारा स्टॉप लॉस हिट होने का इसमें पॉस्टिव मोमिटम आने का चांस है यह जो लेवल था यह एक आउट निकल लिया तो जैस कि सिम्प्ली यहां पर श्ट्रगल कर रहा थोड़ जैसे च्च्यूबर क्रोसकोर यानि कि उपर क्रोस कर दो काफी चांस है और चांस है और इसम्फ पॉस्तिव मेलृला थैसितिश की में जाए सकता है सो क्यों जोनय है कर लेना इसमोव आ सकताकि गोंगा असी wie अद्रकर न मैंने आपको बोला थे stop loss इसके नीचे रखने फिलाल मार्के डाट काफी जाद आज वोलटाइल था मैंने आपको बोला थे वापस आपको entry लेनी है तो इसकी ऊपर आपको लेनी है तो यह स्टॉक पोजिशनल ट्रेट के लिए था तो हमें काफी टाइम तक होल्ड करना है इसलिए हमें स्टॉप लॉस को ट्रेल करें तो ऐसे जगह पर ट्रेल करना होगा जहां पर रिटेस्ट भी हो तो कम चांस हो हमारे स्टॉप लोग तो मैंने आपको बोला था यह लेवल आपको इसमें जो अगला स्टॉप हम देखने वाले वह जमाना उट्व की श्टॉप को निकालने का कारण हम देख सकते हैं रेस्ट के नीचे पर में अच्छी बात किया है पर वॉल्यूम नहीं आया है इकम थोड़ा सब वॉल्यूम जादा नहीं आया है तो चांस है वाचल समयड कर लेना है जो अगला स्टोग हम देखने वाले मैंने आपको बताया था वाला फानेंस के बारे में जैसे इस लेवल पर होल्ड करना स्टार्ट कर रहा है अब वैसे आगे पॉस्टिव मोंटम आ सकता है इसमें भी जैसे मैंने बताया टाटा स्टील में यहां पर भी एक आउट आया तो जैसे इस लेवल को तोड़ेगा तो हमारा बाइस कम्प्रीटली नेगेटिव हो जाएगा और वाली वीडियो में आसा कर तो आप सभी ने चेक किया होगा हम बात करें महिंद्रा में इसमें भी काफी चान्स है आगे पॉस्टिव से इसमें फॉर्म हो सकता है तो आप देखते रहना अगर आपने नहीं देखा तो फ्राइडे वाली वीडियो को चेक कर सकते हैं आप मैंने पहले की वीडियो में आपको बताया था इंटर ग्लोब एविएशन के बारे में काफी जादा पॉस्टिल में आया आज मार्केट में जादा बहुत जादा बॉलेटिलिटी आए तब ही यह सस्टेनेबल था और आगे उपर कर रहा था आगे चान से परफॉर्म करते रहेगा स्टॉप लोग करें जितना मूव आता है होल्ड करकर रखना हमें और एलेंटी के वारे मैं मैं आपको बता है जैसे ही ट्रेंड ला जादा आएगा तो बिल्हाल अभी इसी तरह यह मूव देने वाला है सपोर्ट लेते हुए उपर उठने वाला तो आप इसी में स्विंक्टेड आप कर सकते हैं और हैपिस मैंड मैंने आपको बताया था यह पैटरन फोर्म हो रहा था उसका ब्रेकडाउन हो गया उपर से का अकॉन्स कॉ के भाद और यह सपोर्ट की तरह काम आप और यह लेवाॉफ करना जरू सब्सक्राइबबब्स की आoras जरूपर ऊरपाइं पायं जरू वह जरू करना ऑम सकता और आज जो स्टॉक हम देखने वालेंू वह data प्रेस्टीज का सकते 2020 घौर सिंपली एग काफी जाद पॉजिटिव मोमेंटम आया प्रोफिट के बाद चांस समें पॉजिटिव मोमेंटम आ सकता है और अगला स्टॉक इंडस्ट्री इसमें मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया तो मैंने यहां पर ट्रेल करके रखा हुआ था मैं आपको बदाया था हर वीडियो में मिला ऐसी आपको ध्यान आपको देते रहना है इंप्ली काफी चांस आपको मिलने वाले हां के अगर स्टॉप लॉस भीट हो गया तो कोई बात नहीं मैंने इसमेंट्री वापस नहीं लिए अभी मैं कल इसे वाच करने वाला हूं जो यह लेवल था अगर इसका होल्ड करता है तो मैं करूंगा यह रेहरा है तो मैं करूंगा बाई जाए जो बिलन इंग्रेवर किया में पर आपको देखते रहना और आपको लगते हैं सब्सक्राइब कर चाह mechanics बिल्का में kyla fi 추 अ कर सकते हैं nosso